जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसा टोटका बताने जा रहा हूँ, प्योर टोटका, कि जिसको करने से आपके मन में यदि कोई इच्छा है जो दबी हुई है, कोई ऐसा काम है जिसके लिए आपका बहुत मन उत्सुक होता है लेकिन वो काम आपका नहीं बन पा रहा है, कुछ ऐसी ज़रूरतें हैं कि जो आपको पूरी तो करनी है, वो पूरी होने भी आती हैं लेकिन कोई ना कोई उन कामों में अड़बंगा लग जाता है। तो ऐसे समय पर क्या होता है कि कुछ ऐसी शक्तियाँ होती हैं, काली शक्तियाँ जिनको कहते हैं, कि वो आपकी इच्छा को पूरी होने देना नहीं चाहती हैं, या पूर्व में आपके कुछ ऐसे कर्म कर दिए होते हैं कि जिसके वजह से कुछ लोगों की हाय बद्दुआ आप पर ऐसी बैठ गई होती है कि आपकी वो जो इच्छा थी वो पूरी नहीं हो पाती है। क्योंकि जब आपकी कोई इच्छा पूरी होगी तो आप खुश होंगे, आप प्रसन्न होंगे। और कुछ लोग नहीं चाहते हैं कि आप प्रसन्न हों, तो इसलिए क्या होता है कि आपके वो काम न हो, इसके लिए कोई तंत्र या क्रिया भी कर दी जाती है कि इस व्यक्ति का फला फला काम न हो, इस व्यक्ति का ये काम रुक जाए। ऐसी कई क्रियाएं कर दी जाती हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा टोटका बताने जा रहा हूं कि इस टोटके को करने से आपकी ऐसी कोई भी इच्छा है, आपका ऐसा कोई भी काम है कि जो रुका हुआ है, नहीं हो रहा है, या बनते बनते रुक जा रहा है, ऐसा लगता है अब बना कि तब बना, और एकदम से कोई उसमें अवरोध आ जाता है, रुक जाता है, तो यकीन मानिए कि ऐसे काम को रोक दिया गया है। आपका वो काम होने ही वाला था लेकिन किसी ने उस काम को बांध दिया है। तो आज के इस टोटके से ऐसे बांध का काट मिल जाएगा और आपका वो काम भली भांति संपन्न हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूं वह टोटका कि जिसको करने से आपके जो भी काम रुक रहे हैं, आपकी जो भी इच्छा जो बरसों से दबी हुई है मन में और पूरी नहीं हो पा रही है, इस टोटके के करने से पूरी हो जाएगी। आपको करना क्या है, शनिवार के दिन आप इस क्रिया को कर सकते हैं। दिन या रात में कभी भी आप इस क्रिया को करें। तिल के तेल का एक दीपक जला लें।
और साबुत लौंग के नौ जोड़े ले लें, यानी अठारह लौंग ले लें। थोड़ा सा सिंदूर ले लें जिसमें सरसों का तेल मिला लें। दो एक लौंग के जोड़ों के, यानी दो लौंग को हाथ से पकड़ें और सिंदूर में उसका जो फूल होता है आगे की तरफ का, उसको डुबो दें। और जो तिल के तेल का दीपक है, इसमें आप उसको अपनी इच्छा बोलते हुए डाल दें। ऐसे नौ जोड़े आप इसमें डालें अपनी इच्छा बोलते हुए। हर जोड़े को आपको जो सिंदूर है, सरसों का तेल मिला हुआ, उसमें आपको डुबोना है और दिए में अपनी इच्छा बोलते हुए डाल देना है। अब इस दिए में जो इसकी राख बचेगी, इसको क्या करना है कि आपको हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनके चरणों में समर्पित कर देना है अपनी इच्छा बोलते हुए। विघ्नहर्ता देव हैं, आपके सारे विघ्नों को, संकट को काट देंगे और आपके मन में जो कोई भी इच्छा है उसको पूरी कर देंगे। इस दिए को आपको घर लेकर के नहीं आना है, बचे हुए सिंदूर को भी आपको हनुमान जी को ही अर्पित कर देना है। तो यदि आपकी कोई भी ऐसी इच्छा है जो बरसों से मन में दबी पड़ी है, पूरी नहीं हो पा रही है, चाहे रीज़न कोई भी हो, इस टोटके को करने से आपका काम भली भांति बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।